तो यहाँ पर आप शुड के सारे प्रयोग सीखने वाले हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। यहाँ पर देख सकते हैं आप शुड अकेला आएगा तो कैसे यूज़ करेंगे। शुड के साथ अगर हैव लग जाता है, बी लग जाता है, हैव बीन आ जाता है शुड के साथ, बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाती है, हैव बीन के साथ अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाती है, शुड हैव आ जाता है, फिर should have had without verb, इनका किस तरीके से यूज़ करेंगे। कंप्लीट कॉन्सेप्ट आप शुड का सीखेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से और सारे जो है आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे। अगर कोई डाउट भी है तो एक चीज़ आप यहाँ पर ध्यान रखें शुरुआत करने से पहले, जो शुड है ना, अगर इसकी हिंदी की पहचान की बात की जाए, हिंदी की पहचान की बात करेंगे तो चाहिए के सेंस पर आप समझ जाएंगे कि शुड का यूज़ करेंगे, चाहिए के सेंस पर, लेकिन वहाँ पर एक एडवाइस का सेंस झलकना चाहिए, एडवाइस की फीलिंग आनी चाहिए, तो वहाँ पर हम शुड का यूज़ करेंगे। क्योंकि चाहिए के सेंस में, चाहिए जो हिंदी के आइडेंटिफिकेशन है इसमें तो और भी मॉडल वर्ब्स है, लेकिन एडवाइस प्लस चाहिए तो आप समझ जाए शुड का यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर हम पोजीशन को लेकर, ठीक है, पहले तो हम स्टेट को लेकर हम सेंटेंसेस को देखेंगे, स्टेट, ठीक है, एक्शन को लेकर, पोजीशन को लेकर, यानी किसी के पास कुछ है इस सेंस में, और जो सब्जेक्ट है कुछ है या फिर कहीं है, अवस्था की बात करें तो वहाँ पर। और कंटिन्यूस टेंस की जैसे अगर वर्ब के साथ आईएनजी लग जाता है तो कैसे हम यूज़ करेंगे, तो कंप्लीट कॉन्सेप्ट सीखने वाले हैं। और पैसिव में हम कैसे यूज़ करेंगे, पैसिव वॉइस में, वो भी चलिए एक एक करके जानते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। सबसे पहले देखिए शुड है, हिंदी में इसकी पहचान मैंने बताई चाहिए, लेकिन प्लस एडवाइस भी होनी चाहिए, ठीक है, एडवाइस सलाह झलकनी चाहिए। यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज़ होगा और प्रेजेंट टेंस में इसका यूज़ होगा, प्रेजेंट टाइम में। प्रेजेंट टाइम में आपको बोलना चाहिए, आपको पढ़ना चाहिए, इस तरीके से आपको बोलना चाहिए, यू शुड स्पीक। शुड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, शुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म एडवाइस के सेंस पर चाहिए कि चाहिए से वाक्य की एंडिंग हो जाएगी तो आप शुड का यूज़ कर देंगे। आपको पढ़ना चाहिए, you should study, you should study. उसे सोचना चाहिए, ही शुड थिंक। तो इस तरीके से आप किसी को एडवाइस देते हैं तो शुड का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट देखें, ये तो प्रेजेंट में, प्रेजेंट टाइम में अगर हम एडवाइस करते हैं। अब इसी का पास्ट भी बन जाएगा। देखें क्या बनेगा, शुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, पास्ट में चाहिए था, कोई काम करना चाहिए था, ऐसी एडवाइस देते हैं। पास्ट एडवाइस के लिए आप शुड हैव फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देंगे। दोनों का कंपैरिजन देखें तो समझ में ईजीली आ जाएगा। देखिए प्रेजेंट में, यहाँ पर पास्ट में, यहाँ पर चाहिए से वाक्य की एंडिंग, यहाँ पर चाहिए था से वाक्य की एंडिंग। प्रेजेंट में एडवाइस, यहाँ पर पास्ट में एडवाइस। और इसका स्ट्रक्चर मैंने बता दिया, शुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, शुड हैव के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी। सेंटेंस देखें, आपको यहाँ आना चाहिए प्रेजेंट एडवाइस, आपको यहाँ आना चाहिए था past advice, you should come here, you should come here. आपको यहाँ आना चाहिए था पास्ट में, past advice, you should have come here, you should have come here, should have फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म।
तो इस तरीके से प्रेजेंट और पास्ट के एडवाइस के लिए आप यूज़ करें, कर लेंगे। यहाँ पर शुड है, इस कॉलम में सिर्फ अकेला शुड है, शुड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। यहाँ पर शुड के साथ हैव लगा है, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म। यहाँ पर शुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, ठीक है, शुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यहाँ पर should have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। उसे समझना चाहिए तो he should understand, he should या अगर लड़की है तो she should understand, should के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। उसे समझना चाहिए था, he should have understood, should have के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये प्रेजेंट, ये पास्ट में हो गया एडवाइस के सेंस पर, चाहिए और चाहिए था। तो दोनों तरीके से आपने समझ लिया कंपैरिजन के साथ कि शुड और यहाँ पर should have, फिर वर्ब की थर्ड फॉर्म, यहाँ पर शुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो एडवाइस के सेंस में हमने शुड का यूज़ देखा। अब आगे देखें, शुड के साथ अगर बी लग जाता है, ठीक है, ऑब्जेक्ट आएगा। यहाँ पर विदाउट वर्ब की बात कर रहे हैं, कोई वर्ब नहीं है, कोई क्रिया नहीं है, कोई काम नहीं है। यहाँ पर जो सब्जेक्ट है ना, उसकी स्टेट की बात की जाएगी, उसकी अवस्था की बात की जाएगी। जो सब्जेक्ट है वो करता है, एक तो कैसा है, ठीक है, कैसा है मीन्स कि आपको सामने खड़ा कर दिया, आप कैसे हैं, आप अच्छे हैं, बुरे हैं, अमीर है, गरीब है, काले हैं, गोरे हैं, लंबे हैं, छोटे, इस तरीके से ये स्टेट की बात की जाएगी। कोई एक्शन है? नहीं, एक्शन नहीं है यहाँ पर। या फिर आप कहाँ पर है, ऑफिस में है, घर पर है, स्कूल में है, इस तरीके से, ठीक है, तो कोई एक्शन नहीं है। तो यहाँ पर should be के साथ ऑब्जेक्ट होना चाहिए, किसी को कहीं होना चाहिए या फिर किसी को कुछ होना चाहिए, ये पहचान हो गई हिंदी में। ये प्रेजेंट की बात हो जाएगी। अब यही अगर बात हम पास्ट में करेंगे तो should have आ जाएगा, फिर बीन लगाना है, should have के बाद में आपको बीन लगाना है, इससे समझ गए कि हम पास्ट में चले गए। होना चाहिए था, किसी को कुछ होना चाहिए था या फिर किसी को कहीं पर होना चाहिए था, ये पास्ट की बात है। क्लियर है? यहाँ पर स्टेट की बात कर रहे हैं, सब्जेक्ट की अवस्था की बात कर रहे हैं। अब झलकेगी तो सभी में एडवाइस, ठीक है, सलाह झलकेगी। शुड आ गया तो सलाह एडवाइस तो झलकेगी, बस सेंटेंसेस के प्रकार बदल गए हैं, कहीं पर एक्शन हो रहा है, कहीं पर सब्जेक्ट की जो अवस्था है उसकी बात हो रही है, कहीं पर पोजेशन की बात हो रही है, कहीं पर मतलब किसी के पास कुछ है, गाड़ी है, बंगला है, कार है, नॉलेज है, टाइम है, इस तरीके से। चलिए ये देखिए प्रेजेंट में, ये पास्ट में आपको टीचर होना चाहिए, प्रेजेंट में आपको कुछ होना चाहिए, स्टेट की बात, you should be a teacher, तो शुड के साथ बी लगाया, फिर अ टीचर, इस तरीके से हमने बना दिया। अब पास्ट में आपको टीचर होना चाहिए था, ठीक है, अब पास्ट में सलाह ही झलक रही है एक तरीके से कि होना चाहिए था आपको, पास्ट में हम बोल रहे हैं कि आपको टीचर होना चाहिए था। You should have been a teacher, you should have been a teacher, आपको टीचर होना चाहिए था। इस सेंस में आप टीचर हो ऐसा नहीं बोल रहे, अगर आप टीचर हैं तो हम टेंसेस में चले जाएंगे, ये तो Should Modal है, क्लियर है। और अभी होना चाहिए तो हमने should be a teacher, should का यूज़ किया, फिर बी। अब टीचर होना, यहाँ पर भी टीचर होना कोई काम नहीं है, कोई एक्शन नहीं है, कोई पोजेशन अधिकार की बात नहीं है, यहाँ पर कर्ता की सब्जेक्ट की स्टेट की बात की जा रही है।
Should be के साथ अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाती है, अभी तो हमने Should be के साथ वर्ब कोई वर्ब नहीं देखी थी, ठीक है, यहाँ पर थर्ड फॉर्म है और यहाँ पर should have been के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है। ये जो है प्रेजेंट का पैसिव है, अगर Should be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है और इसका सेंस निकलेगा किसी काम को किया जाना चाहिए। यहाँ पर एक्शन की, काम की बात होती है, है ना, जो काम होता है ना सब्जेक्ट के द्वारा जो काम किया जाता है उसके ऊपर ज़्यादा फोकस किया जाता है। और यहाँ पर ये पास्ट का पैसिव है तो should have been लग जाएगा वर्ब की थर्ड फॉर्म, और सेंस क्या जाएगा इसका हिंदी में, किसी काम को किया जाना चाहिए था पास्ट में। क्लियर है। अंग्रेज़ी बोली जानी चाहिए, मतलब अंग्रेज़ी को आ, बोलने का काम किया जाना चाहिए, तो English should be spoken, should be और थर्ड फॉर्म। जितने भी पैसिव है वहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज़ किया जाता है। ये जो है पैसिव की खासियत है, थर्ड फॉर्म तो इसको चाहिए। तो अंग्रेज़ी बोली जानी चाहिए थी, पास्ट की बात कर रहे हैं, पास्ट का पैसिव बना रहे हैं, तो English should have been spoken, English should have been spoken. जो कमरा है उसको साफ किया जाना चाहिए, तो room should be cleaned, room should be मतलब काम किया जाना चाहिए। कौन सा काम? कमरे को साफ किए, आ, किया जाने का। तो और कमरे को साफ किया जाना चाहिए था, पास्ट में कोई काम किया जाना चाहिए था, तो room should have been clean. तो इस तरीके से आप पैसिव में बना देंगे तो Should be के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, और पास्ट की बात करेंगे तो should have been के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। अब देखिए इसी में भी है Should be, इसमें Should be है लेकिन I N G लग रहा है वर्ब, वर्ब के साथ I N G, यानी जैसे कॉन्टिन्यूस टेंस होता है ना, सेम वैसे जैसे कुकिंग, प्लेइंग, इस तरीके से। अब यहाँ पर should have been फिर वर्ब में I N G लग रहा है, ये प्रेजेंट की बात है, ठीक है, ये प्रेजेंट की बात है, ये पास्ट की बात है। यहाँ पर सेम कॉन्टिन्यूस टेंस की जैसे हम इस Should का इस्तेमाल करेंगे। और हिंदी में जैसे आइडेंटिफिकेशन देखेंगे, कर रहा होना चाहिए, किसी को कोई काम कर रहा होना चाहिए, जैसे हम टेंसेस में रहा है, रही है ऐसे पहचानते हैं ना, वैसे ही कर रहा होना चाहिए, चाहिए भी आ रहा है, ठीक है, एडवाइस के सेंस में। ये भी एडवाइस, यहाँ पर भी एडवाइस ही झलक रही है, सभी में एडवाइस झलक रही है, बस सेंस जो है एक्शन अलग-अलग तरीके से परफॉर्म हो रहे हैं, कोई पास्ट में हो रहा है, कहीं पर पोजीशन की बात की जा रही है, अलग-अलग तरीके से, ठीक है। अब देखिए कर रहा होना चाहिए था तो should have been के साथ वर्ब के साथ आईएनजी लग जाएगा। जैसे कि राम को पढ़ रहे, रहे होना चाहिए, तो कंटिन्यूस टेंस की जैसे है ना ये भी, तो Ram should be studying, be के बाद में स्टडिंग, स्टडी नहीं आया, स्टडिंग आ गया है कंटिन्यूस टेंस की जैसे हमने Should का यूज़ किया। राम को पढ़ रहे होना चाहिए था पास्ट में, तो Ram should have been studying, Ram should have been studying. Clear है। तो देखा बी लगाकर हमने और have been लगाकर Should का किस तरीके से ही यूज़ किया। सेंस समझना है, सेंस को पकड़ना है, बस सभी में एडवाइस झलक रही है, ठीक है।
Should have, should have यहाँ पर भी एक्शन नहीं है, वर्ब नहीं है, क्रिया नहीं है, ऑब्जेक्ट की बात हो रही है, ये प्रेजेंट की बात है। यहाँ पर should have had, यहाँ पर भी ऑब्जेक्ट की बात हो रही है, एक्शन नहीं है, वर्ब नहीं है, क्रिया नहीं है, तो क्रिया और वर्ब की एक्शन की बात नहीं हो रही है। ये जो है स्टेट ऑफ पोजेशन, यानी कि किसी के पास कुछ है ऐसा बताने के लिए भी तो हमको आ, कोई ना कोई आ, जो helping verb है वो कुछ ना कुछ तो चाहिए ना। तो यहाँ पर देखिए should have है, पास होना चाहिए, चाहिए यानी कि शुड, और पास होना यानी कि हैव। क्लियर है। अब देखिए पास होना चाहिए था, चाहिए था तो should have, और पास होना पास्ट में तो हैड लग गया यहाँ पर। हमारे पास कार होनी चाहिए, we should have a car, we should have a car. हमारे पास कार होनी चाहिए थी, अभी होनी चाहिए तो we should have a car, और पास्ट में होनी चाहिए थी we should have had a car, we should have had a car. ठीक है। तुम्हारे पास समय होना चाहिए, you should have time, you should have time. Present में तुम्हारे पास समय होना चाहिए, पास्ट में तुम्हारे पास समय होना चाहिए था तो you should have had time. देखा, should have had, यहाँ पर should have, क्लियर है। तो इस तरीके से आपने देखा कि हम स्टेट जब बताते हैं कर्ता की तो कैसे यूज़ करेंगे। यहाँ पर देखा पोजेशन को, पोजेशन के साथ हम कैसे यूज़ करेंगे। आपके पास कुछ है ऐसा बताने के लिए, कोई चीज़ है, कोई वस्तु है, समय है, कोई चीज़, इसको बताने के लिए भी हम कैसे यूज़ कर रहे हैं शुड के साथ हैव हैड, और सिर्फ शुड के साथ हैव अकेला, विदाउट वर्ब, should be का कैसे हमने अलग-अलग तरीके से यूज़ किया। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। सभी में शुड की जो फीलिंग है, जो सेंस निकल रहा है, एडवाइस का निकल रहा है, अलग-अलग तरीके से हमने सेंटेंसेस बनाना यहाँ पर सीखा शुड को लेकर। तो कंप्लीट शुड का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा।